Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, UGC की तरफ से Graduation के ड्यूरेशन को लेकर एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट किया गया है एंड इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ना देखो, जब से हिंदुस्तान में न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू हुआ है, Graduation के ड्यूरेशन को लेकर बहुत सारा पॉलिसी बनाया जा रहा है। अभी इससे पहले आप लोगों ने देखा होगा कि इग्नू की तरफ से भी ये अनाउंसमेंट किया गया एंड बाकी अदर यूनिवर्सिटी की तरफ से भी ये अनाउंसमेंट किया गया कि अब जो Graduation तीन साल का होता था वो चार साल का होगा, ठीक है। एंड इस सेशन से I mean IGNOU में भी ये लागू हो गया कि चार साल का Graduation हो रहा था। नाउ अब UGC की तरफ से एक और अनाउंसमेंट ये किया जा रहा है कि अब तीन साल की जगह, पहले तीन साल था फिर चार साल किया गया, अब एक और ऑप्शन दिया जा रहा है UGC की तरफ से कि अब स्टूडेंट चाहे तो ढाई साल या, यानी कि 2.5 ईयर में भी अपना Graduation कंप्लीट कर सकते हैं। UGC plan to allow faster degree completion option enabling student to finish 3 year courses in 2.5 year, ठीक है। नाउ, uh, देखो ये अनाउंसमेंट किया गया है और ये प्लानिंग किया जा रहा है, इंप्लीमेंट होगा कैसे होगा अभी इसके ऊपर I mean देखते हैं क्या चर्चा होगा, क्योंकि अभी से ही इसके ऊपर क्रिटिसिज्म आने लगा है। अब देखो, अभी जो चार साल का Graduation, अ, UGC की तरफ से स्टार्ट किया गया था एंड इग्नू में भी वो इंप्लीमेंट हुआ, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ, अ, अनाउंसमेंट कर देने से हो जाता है, उसका प्रॉपर प्लानिंग करना पड़ता है। तो चार साल का भी Graduation में आपको ऑप्शन दिया जाता है एग्जिट का, ठीक है। यानी कि अगर आपने चार साल का Graduation किया तो रूल ये है कि आपको चार साल के बाद ऑनर्स का डिग्री मिलेगा। अगर आप तीन साल में एग्जिट ले लेते हो तो आपको, अ, जनरल की डिग्री मिलेगी। अगर चार साल कंप्लीट करते हो तो आपको ऑनर्स का डिग्री मिलेगा एंड अगर चार साल में 75% से ऊपर लाते हो तो आपको डायरेक्ट पीएचडी में एडमिशन होगा। तो ये चार साल के Graduation में, अ, I mean ये सब, अ, प्रो-, अ, प्रावधान रखे गए थे। एंड उससे पहले जो तीन साल का होता था Graduation, उसमें तो आप लोग नॉर्मली तीन साल करते थे, उसी में आप लोग को ऑनर्स की डिग्री मिलती थी और जो भी जनरल से करना चाहता था तो उसको जनरल की डिग्री मिलती थी। लेकिन अब UGC ये प्लान कर रहा है कि 2.5 ईयर का Graduation करेगा। जो चेयरमैन है उन्होंने ये बोला है कि we are planning to implement this from the next academic session and guidelines should be out soon, ठीक है। एक्चुअली देखो इसका वजह यह है कि अभी, अ, I mean जमाना इतना फास्ट हो गया है तो UGC का ये कहना है कि हम अलग-अलग ऑप्शन स्टूडेंट को देंगे। ना ये स्टूडेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कौन सा लेना चाहता है। जैसे कि, अ, पहले तो इतने सालों से आप लोग देख रहे होंगे कि तीन साल का ही Graduation होता था, ठीक है। अब चार साल का भी Graduation का ऑप्शन दिया गया, तो अब UGC तीन-तीन ऑप्शन चाह रहा है कि चार साल का भी हो, तीन साल का भी हो और 2.5 Years का भी हो, ठीक है। तो UGC will soon allow student to complete 3 years degree course in 2.5 year and 4 year ones in 3 years, the board, uh, the body chairman said on Thursday, ठीक है। तो UGC ऑप्शन देगा। अब इसको किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जा रहा है वो देखने वाली बात है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम तो होगा क्योंकि अब 2.5 ईयर अगर का Graduation होगा तो फिर थर्ड ईयर का किस तरीके से वो लोग करेंगे, क्योंकि इसको लेकर ऑलरेडी क्रिटिसिज्म दिल्ली यूनिवर्सिटी से आने लगा है कि एक पूरा प्रॉपर क्यूरिकुलम बनाया जाता है तीन साल का, एंड अगर तीन साल स्टूडेंट कंप्लीट नहीं कर रहा है, 2.5 ईयर में ही हो जा रहा है, तो फिर उसका पूरा क्यूरिकुलम कंप्लीट नहीं होगा, सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा, एंड इसको किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जाएगा, ठीक है ना। लेकिन फिर भी एक कमेटी बनाया गया था UGC की तरफ से और उसने ये रिकमेंड किया हुआ है कि 2.5 ईयर का भी Graduation का ऑप्शन दिया जा सकता है। जो भी स्टूडेंट जल्दी कंप्लीट करना चाहते हैं तो वो जल्दी 2.5 ईयर में कंप्लीट कर लेंगे ताकि उनका सिक्स ईयर या वन ईयर बच जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे उसके बारे में ये सारा चीज लिखा हुआ है। तो खैर देखते हैं कि ये बोला तो गया है कि next academic session we are planning to implement this from the next academic session. तो नेक्स्ट एकेडमिक सेशन जब स्टार्ट होगा तो उस वक्त से इंप्लीमेंट करने का यहाँ पे बोला जा रहा है। अब इंप्लीमेंट हो पाएगा या नहीं वो देखने वाली बात होगी, क्योंकि UGC अगर कोई भी प्लानिंग करता है तो जितने भी स्टेक होल्डर है, जितने भी यूनिवर्सिटीज है, वीसीज है, सबसे चर्चा किया जाता है एंड उसके बाद से अगर सहमति बनता है तब जाके वो इंप्लीमेंट होता है, ठीक है। तो अभी के लिए फिलहाल UGC की तरफ से ये प्लानिंग है कि टू पॉइंट फाइव ईयर का Graduation कर दिया जाए एंड जो भी स्टूडेंट अगर चाहते हैं जल्दी कंप्लीट करना तो वो 2.5 ईयर में अपना कंप्लीट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर कोई चाहता है कि चार साल का ऑनर्स डिग्री करे तो वो चार साल का ऑनर्स डिग्री भी कर सकता है। एंड कोई चाहता है कि अगर तीन साल में नॉर्मल जनरल की डिग्री लेके उसके बाद से आगे बढ़े या Graduation के बेसिस पे जो भी एग्जाम की तैयारी करना है वो करे तो वो भी कर सकता है। तो तीनों ऑप्शन देने का प्लानिंग किया जाता है। खैर देखते हैं कि ये प्लान कामयाब हो रहा है या नहीं हो रहा है। नीचे आप लोग कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताना कि आप लोग को कैसा लगा ये प्लान जो UGC आई मीन प्लानिंग कर रहा है कि नेक्स्ट सेशन से इंप्लीमेंट करने का। नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं जानना चाहूंगा आपकी राय इसमें क्या है। सो ये जब तक इस वीडियो में UGC की तरफ से ये जो अनाउंसमेंट किया गया है कि UGC जो Graduation है उसका टाइमिंग को 2.5 ईयर भी करने जा रहा है, उसका प्लानिंग कर रहा है एंड इसको लेकर डिफरेंट न्यूज़ पोर्टल में आर्टिकल छपा हुआ था, तो उसके बारे में मैं आप लोग को एक्सप्लेन कर रहा था कि क्या है पूरा uh, मामला एंड क्या है uh, वो प्लानिंग एंड क्या है वो अनाउंसमेंट। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much. <coughs>